Welcome students, आज हम सॉल्व करेंगे माध्यमिक परीक्षा 2020 के मैथमेटिक्स क्वेश्चन के लॉन्ग क्वेश्चन में से क्वेश्चन नंबर 14 और 15 को, जो लोग जो कि लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। और इससे पहले वीडियो में मैंने क्वेश्चन नंबर 12 और 13 सॉल्व किया था, उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। तो चलिए हम क्वेश्चन नंबर 14 पे। ये क्वेश्चन नंबर 14 है और क्वेश्चन नंबर 14 जो ये मेंसुरेशन से होता है। इसमें तीन क्वेश्चन होता है, हमें दो सॉल्व करना पड़ता है। हर एक क्वेश्चन फोर मार्क्स का होता है, ठीक है। तो four into two eight marks. पहला क्वेश्चन था, the length of outer and inner radii of a hollow right circular pipe are five centimetre and four centimetre respectively. कहा जा रहा है एक राइट सर्कुलर होलो पाइप है, ठीक है, लंबिताकार एक होलो यानी खाली पाइप है, और उस पाइप का जो आउटर रेडियस है, आउटर रेडियस यानी बाहरी रेडियस या बाहरी अर्धव्यास पाँच सेंटीमीटर है, और अंदर का जो रेडियस है, इनर रेडियस या अंदर का अर्धव्यास वो चार सेंटीमीटर है। If the total surface area of the pipe is one one eight eight square centimetre, अगर पाइप का जो टोटल सरफेस एरिया है वो ग्यारह सौ अट्ठासी स्क्वायर सेंटीमीटर या वर्ग सेंटीमीटर है, find the length of the pipe, तो पाइप का लंबाई क्या होगा ज्ञात करना है, मालूम करना है। बीस सेंटीमीटर आंसर होगा। तो स्टूडेंट ये रहा इसका Solution. और ये जो है आपका चैप्टर एट जो है राइट सर्कुलर सिलेंडर लंबिताकार बेलन, उसका एक एप्लीकेशन ये आया है एक्चुअली, ठीक है। तो ये समझ लीजिए एक पाइप है, होलो पाइप है, बाहर का जो रेडियस है आर वन है, यहाँ से लेके सेंटर से लेके लास्ट तक, ये होता है आउटर रेडियस या बाहरी रेडियस अर्धव्यास, ठीक है, आर वन। और यहाँ सेंटर से लेके अंदर तक जो होता है इसको बोलते हैं इनर रेडियस, जिसको हम लोग are to से समझाते हैं, उसको आर वन से समझाते हैं। तो आउटर रेडियस आर वन जो ये पाँच सेंटीमीटर है और इनर रेडियस जो है are to वो फोर सेंटीमीटर है। और ये हाइट हो गया, इसको मान लीजिए एच मान लेते हैं, तो हाइट को हम लोग एच मान लेंगे, ठीक है। Let the height of the pipe be h centimetre. अच्छा, total surface area of the cylindrical pipe, ठीक है, लंबिताकार बेलन आकृति का जो पाइप है उसका टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला ये होता है two pi into R one plus R two into h plus two pi R one into R one square minus R two square. ये टोटल सरफेस एरिया होता है पाइप का। इसमें सरफेस एरिया अगर हम बोलेंगे तो सरफेस एरिया ये बाहर का जो होता है वो सरफेस एरिया भी हो जाता है, अंदर में पाइप के अंदर में जो दिखता है वो भी एरिया हो जाता है, और ऊपर में जो ये दिख रहा है एक रिंग टाइप का ये और नीचे में ये सभी ये चारों तरफ ऐड होकर के ये टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है, जो कि मैंने इस चैप्टर में चैप्टर एट में मैंने इंट्रोडक्शन में भी बताया था। तो ये टोटल सरफेस एरिया है और ये इक्वल टू क्वेश्चन में दिया हुआ है ग्यारह सौ अट्ठासी। तो बाय द कंडीशन जैसा क्वेश्चन में लिखा उसके हिसाब से ये लिख लेंगे हम ग्यारह सौ अट्ठासी और वैल्यू पुट कर देंगे आर वन के जगह फाइव और are to के जगह में फोर। तो टू पाई आर वन के जगह पे हो जाएगा फाइव प्लस are to के जगह में फोर इंटू एच हो जाएगा प्लस, अच्छा यहाँ से मैंने क्या किया टू पाई जो है इसको कॉमन ले लिया, टू पाई दोनों में से कॉमन ले लिया, तो अंदर में थर्ड ब्रैकेट में क्या बचेगा five plus four into H और यहाँ पे टू पाई बाहर आ गया, फाइव का स्क्वायर हो जाएगा आर वन की जगह पे और are to की जगह में फोर का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, equal to one one eight eight. Two से इसको काटेंगे तो फाइव नाइन फोर होगा, जहाँ पाई होगा पाई का वैल्यू बाईस बटा सात हो जाएगा, इधर फाइव नाइन फोर हो गया। इसको अगर हम काटेंगे ग्यारह से ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह से इसको काटेंगे तो फिफ्टी फोर होगा, फिर दो से काट देंगे फिफ्टी फोर को तो ट्वेंटी सेवन होगा। तो अब क्या होगा, ये सेवन इंटू ट्वेंटी सेवन इस तरफ हो जाएगा राइट साइड में, और यहाँ पे हो जाएगा nine H five plus four nine, nine H plus पाँच का स्क्वायर पच्चीस और चार का स्क्वायर सोलह, पच्चीस में से सोलह माइनस करेंगे तो नाइन होगा, ठीक है। तो इधर क्या हो रहा है लेफ्ट साइड में नाइन एच प्लस नाइन और सात इंटू सत्ताईस कर देंगे इस तरफ, तो ये सात इंटू सत्ताईस यहाँ से देखिए नाइन कॉमन ले लेंगे तो एच प्लस वन हो जाएगा, है ना। और नौ से अगर सत्ताईस को काटेंगे तो नौ तिया सत्ताईस, तो तीन इंटू सात हो जाएगा इक्कीस, यहाँ हो जाएगा एच प्लस वन, तो एच इक्वल टू कितना होगा, वन को इस तरफ कर देंगे, प्लस वन है माइनस वन हो जाएगा, इक्कीस माइनस एक बीस सेंटीमीटर हो जाएगा हाइट जो कि निकालना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a hemispherical pot with internal radius of nine centimetre is completely filled with water. का जरा एक हेमिस्फेरिकल पोट है, हेमिस्फेरिकल यानी आधा गोला टाइप का एक बर्तन है, ठीक है, यानी जो स्फेयर होता है आधा स्फेयर, उसको हेमिस्फेयर हम लोग बोलते हैं, ठीक है, अर्ध गोलक। तो उस तरह का एक बर्तन है, इसका अंदर का जो रेडियस है, अर्धव्यास है, वो नाइन सेंटीमीटर है। उसको क्या किया गया, पूरा पानी से भर दिया गया, ठीक है, जैसे कटोरा होता है, ठीक है, कोई प्याला होता है उस टाइप का। If we fill this water in cylindrical bottles with a diameter of three centimetre and height of four centimetre, फिर उस टोटल पानी को अगर हम लोग सिलिंड्रिकल बोतल में भरना शुरू करें, ठीक है, बेलन आकृति का सिलेंडर शेप का बोतल में भरना शुरू करें, और जिसमें से हर एक बोतल का डायमीटर व्यास जो है तीन सेंटीमीटर है डायमीटर, और हर एक बोतल का हाइट चार सेंटीमीटर है, Then find the number of bottles to be required to make the pot empty. तो उस बर्तन से टोटल हम ऐसे कितने बोतल में पानी भर सकते हैं, तो टोटल ऐसा कितना बोतल होगा वो हमें पता करना है। तो ऐसे आंसर होगा 54 बोतल, ठीक है। तो देखो इस सम को सॉल्व करने का तरीका क्या हुआ कि जो बर्तन है हेमिस्फेरिकल पोट है उसका टोटल वॉल्यूम निकालेंगे, यानी उसमें टोटल कितना पानी है। फिर हम निकालेंगे एक बोतल में कितना पानी आता है, यानी उसका वॉल्यूम निकालेंगे, ठीक है। तो टोटल जो बर्तन का टोटल वॉल्यूम है उसको हम लोग क्या करेंगे, एक बोतल का जो वॉल्यूम आएगा उससे डिवाइड कर देंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि कितना बोतल में हम पानी भर सकते हैं। टोटल वॉल्यूम को एक बोतल के वॉल्यूम से डिवाइड करना है। तो पहले हम लोग टोटल वॉल्यूम निकालेंगे, यानी उस बर्तन का जो हेमिस्फेरिकल बर्तन है, पोट है, उसका रेडियस ऑफ हेमिस्फेरिकल पोट, तो उसका रेडियस नौ सेंटीमीटर है, ठीक है। अर्धगोलक बर्तन का अर्धव्यास नौ सेंटीमीटर। अच्छा, volume of water in the hemispherical pot, hemispherical pot में टोटल पानी का वॉल्यूम या पानी का आयतन कितना होगा, तो इसका वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, two by three pi r cube होगा। टू बाई थ्री पाई के जगह पाई, आर के जगह में नाइन हो जाएगा, ठीक है। नाइन का क्यूब यानी nine into nine into nine लिख लेंगे ईजीली, तीन से काट देंगे, तीन दिया नौ, ये तीनों को इंटू करेंगे, नौ nine into nine into three into two, तो ये सभी को इंटू करेंगे चार सौ छियासी होगा, उसके साथ इंटू हो जाएगा पाई, चार सौ छियासी पाई क्यूबिक सेंटीमीटर। ये हो गया टोटल वॉल्यूम पानी का उस पोट में, उस प्याला में, ठीक है, यानी बड़ा सा प्याला है। और अब हम निकालेंगे जो बोतल है उसका वॉल्यूम कितना होगा, तो उसका डायमीटर दिया हुआ, diameter of cylindrical bottle, cylindrical या बेलन शेप का जो बोतल है उसका डायमीटर तीन सेंटीमीटर है, तो उसका रेडियस कितना होगा, तीन बटा दो, उसका आधा हो जाएगा, तीन बाई टू करेंगे, ठीक है। और हाइट है उसका फोर सेंटीमीटर। तो हर एक बोतल का वॉल्यूम कितना होगा, ये तो एक सिलेंडर टाइप का है तो सिलेंडर का फॉर्मूला लगेगा वॉल्यूम का, वॉल्यूम ऑफ ईच बोतल, हर एक बोतल का वॉल्यूम या आयतन क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच, ये फॉर्मूला है। पाई के जगह पाई होगा, आर के जगह में कितना होगा रेडियस, यानी ये आर है, रेडियस है, आर के जगह में हो जाएगा तीन बटा दो, इसका स्क्वायर हो जाएगा इंटू एच मतलब चार, तो ये कितना होगा पाई इंटू तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार इंटू चार, चार चार कट जाएगा nine pi, nine pi cubic centimetre हर एक बोतल का वॉल्यूम है, ठीक है। अब टोटल वॉल्यूम कितना है चार सौ छियासी पाई, और एक एक बोतल का वॉल्यूम कितना है नाइन पाई, तो इस चार सौ छियासी पाई को नाइन पाई से डिवाइड करेंगे तो पता चल जाएगा कितना बोतल में पानी भर सकते हैं। Therefore the number of bottles required to make the pot empty, बर्तन को खाली करने में टोटल बोतल लगेंगे कितना, वॉल्यूम ऑफ द पोट, बर्तन का वॉल्यूम या आयतन बटा वॉल्यूम ऑफ ईच बोतल, हर एक बोतल का वॉल्यूम या आयतन, ठीक है। तो पोट का वॉल्यूम कितना है चार सौ छियासी पाई बटा एक एक बोतल का वॉल्यूम कितना नाइन पाई, इससे डिवाइड करेंगे पाई पाई कट जाएगा और नौ से काटेंगे चार सौ छियासी को तो आएगा चौवन, ठीक है। तो चौवन बोतल में हम पानी भर सकते हैं, okay. Next question number three, the diameter of the base of a right circular cone is twenty one metres and height is fourteen metre. एक कोन है, राइट सर्कुलर कोन है, लंबिताकार शंकु है, और कोन का जो डायमीटर है, बेस का डायमीटर, ठीक है, आधार का डायमीटर व्यास जो है इक्कीस मीटर है, उसका हाइट चौदह मीटर है। What will be the expenditure to colour the curved surface at the rate of rupees one rupees fifty पैसे, यानी डेढ़ रुपये पर स्क्वायर मीटर। कहा जा रहा है जो कोन है उसका जो कर्व सरफेस एरिया, यानी जो कर्व कर्व टाइप का होता है, कोन टाइप का होता है, उसका टोटल सरफेस को हमें क्या करना है, कलर करना है, रंगना है। कितने के हिसाब से, डेढ़ रुपया पर स्क्वायर मीटर के हिसाब से पूरा को कलर करने में टोटल कितना खर्च आएगा, कितना एक्सपेंडिचर होगा, वह पता करना है। तो देखिए किसी भी चीज़ को रंग करना है तो उसका पहले हमको एरिया निकालना पड़ता है कि कितना एरिया में रंग करेंगे। टोटल सरफेस एरिया, यानी यहाँ पे तो कर्व सरफेस एरिया है, कर्व सरफेस एरिया निकालेंगे, उसको इंटू कर देंगे डेढ़ रुपये से, तो आ जाएगा हमारा आंसर। आंसर है आठ सौ छियासी रुपये, सॉरी आठ सौ छियासठ रुपये पच्चीस पैसे। तो देखिए ये मान लीजिए एक कोन है, ठीक है, इसका जो बेस का डायमीटर है वो इक्कीस मीटर है और जो हाइट है चौदह मीटर है, डायमीटर इक्कीस मीटर है, तो रेडियस कितना होगा, radius of the base R कितना हो जाएगा, इक्कीस को दो से डिवाइड कर देंगे, इक्कीस बटा दो मीटर, हाइट है एच चौदह मीटर है। तो यहाँ से हम क्या निकालेंगे, सलांट हाइट निकालेंगे, ठीक है, तिर्यक ऊंचाई एल निकालेंगे, क्योंकि एल के हेल्प से ही तो हम लोग कर्व सरफेस एरिया उसका या वक्रतल का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो एल का फॉर्मूला क्या होता है, root over R square plus H square. तो आर की जगह में इक्कीस बटा दो हो जाएगा, एच की जगह में चौदह हो जाएगा। इक्कीस बटा दो का स्क्वायर कितना होगा, इक्कीस का स्क्वायर होता है चार सौ इकतालीस और दो का स्क्वायर चार होता है, चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे होता है। इसका एलसीएम ले लेंगे, चार नीचे आ जाएगा, चार से चार एक बार में कटेगा, एक से चार सौ इकतालीस को इंटू करेंगे, चार सौ इकतालीस प्लस चार से एक सौ छियानवे इंटू हो जाएगा सात सौ चौरासी हो जाएगा। ये दोनों का ऐड करेंगे बारह सौ पच्चीस बटा चार आ जाएगा इसका रूट। देखिए ये बारह सौ पच्चीस का जो रूट होता है वो पैंतीस होता है, यानी पैंतीस को पैंतीस से इंटू करेंगे तो बारह सौ पच्चीस होगा, ठीक है। तो इसका स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा, और चार का स्क्वायर रूट हो जाएगा दो, पैंतीस बटा दो मीटर ये हो गया उसका एल का वैल्यू, ठीक है, सलांट हाइट या तिर्यक ऊंचाई। अब हम लोग निकालेंगे उसका लेटरल सरफेस एरिया या कर्व सरफेस एरिया। तो लेटरल सरफेस एरिया वक्रतल का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर एल होता है, ये फॉर्मूला है। पाई की जगह बाईस बटा सात, आर की जगह में कितना हो जाएगा इक्कीस बटा दो, और एल जो हमने निकाला वो निकाला पैंतीस बटा दो। तो ये सभी यहाँ से देखें सात से कटेगा सात या इक्कीस, और दो से बाईस कटेगा ग्यारह बार में, और कुछ नहीं कटेगा।
तो ऊपर में इंटू होगा ग्यारह इंटू थ्री इंटू थर्टी पैंतीस, ये तीनों को इंटू करेंगे आएगा, यानी ग्यारह तिया तैंतीस, तैंतीस इंटू पैंतीस कर देंगे, ठीक है, और नीचे दो आ जाएगा। चाहे तो इंटू कर ले, कोई प्रॉब्लम नहीं, स्क्वायर मीटर है। तो इतना स्क्वायर मीटर टोटल है जिसमें हमें कलर करना है। किस हिसाब से कलर करना है, डेढ़ रुपये के हिसाब से। तो cost of colouring at the rate of rupees डेढ़ रुपये पर स्क्वायर मीटर। एक स्क्वायर मीटर में डेढ़ रुपये खर्चा होता है, तो टोटल इतना स्क्वायर मीटर है, कितना खर्चा होगा, तो क्या करेंगे, इंटू कर देंगे। Thirty three into thirty five by two ये टोटल एरिया है, इंटू एक, एक स्क्वायर मीटर में डेढ़ रुपये खर्चा होता है, तो टोटल इतना स्क्वायर मीटर में कितना खर्चा होगा, इंटू कर देंगे, इंटू वन पॉइंट फाइव जीरो। तो यहाँ पॉइंट हटाएंगे तो नीचे एक सौ आ जाएगा, हंड्रेड, यहाँ जीरो जीरो कटा, ठीक है। और हम एक काम करते हैं कि यहाँ पे हमने दस से अगर ना भी काटे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, चाहे तो हम दस और पैंतीस को भी काट सकते हैं, दस पंद्रह को भी काट सकते हैं, लेकिन नीचे दस को रखने में फ़ायदा ये है कि डिवाइड करने में ईजी होता है। ऊपर में ये सभी को इंटू करके अगर हम देखेंगे तो आ जाएगा सत्रह हज़ार तीन सौ पच्चीस, और नीचे दस इंटू दो बीस हो जाएगा। बीस से इसको जब डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा हमारा आठ सौ छियासठ रुपये पच्चीस पैसे, ठीक है। ये डिवाइड करके आप खुद से देख सकते हैं, ओके। तो ये हमारा हो गया मेंसुरेशन। अब नेक्स्ट है जो आखिरी क्वेश्चन होता है वो होता है मीन मीडियन मोड से होता है, आंसर एनी टू क्वेश्चन। यहाँ से भी दो क्वेश्चन सॉल्व करना होता है, हर एक क्वेश्चन फोर मार्क्स का होता है, ठीक है, four plus four eight marks. पहला क्वेश्चन है find the mean of marks obtained by the girls students if their cumulative frequencies are as follows. कहा जा रहा है कुछ गर्ल्स स्टूडेंट हैं, उनका जो मार्क्स है, उनका जो एग्जाम में मार्क्स आया उसका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है, सी एफ दिया हुआ है इस तरह से, और यहाँ से हमें इसका मीन पता करना है, ठीक है, माध्य पता करना है मीन। तो आंसर है thirty one point zero nine approximately. तो देखिए क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे पहचानते हैं, इस तरह लिखा रहता है, less than less than less than लिखा रहता है। तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी से हम लोग क्या करेंगे, क्लास इंटरवल या वर्ग अंतराल निकाल लेंगे, ठीक है। क्लास इंटरवल जैसे इसका निकालेंगे तो ये ज़ीरो से दस हो जाएगा, ये दस से बीस हो जाएगा, ये बीस से तीस हो जाएगा, इस टाइप से। और ये जो है ये टोटल ऐड किया हुआ रहता है, ये सिक्स होगा पहले, फिर ये क्या इसका जो होगा फ्रीक्वेंसी, ठीक है, तो इसका फ्रीक्वेंसी हो जाएगा दस से छः को माइनस करेंगे, दस से छः को माइनस करेंगे, फिर अगला का अठारह से दस को माइनस करेंगे, अगला तीस से अठारह को माइनस करेंगे, अगला छियालीस से तीस को माइनस करेंगे, इस टाइप से करेंगे तो उसका फ्रीक्वेंसी या बारंबारता निकल जाएगा। तो इस तरह से करेंगे सॉल्व। पहले मार्क्स लिखेंगे, यानी यही क्लास इंटरवल है, वर्ग अंतराल है, जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस, ये अपने से लिखना है, ठीक है। अब जो नंबर ऑफ गर्ल स्टूडेंट है यानी फ्रीक्वेंसी जो है बारंबारता है वो एफ आई होता है। पहला वाला का तो सिक्स लिखेंगे, अगला वाला दस में से छः को माइनस करके जो आएगा यानी फोर, ये होगा इस क्लास का फ्रीक्वेंसी, ठीक है।
अगला जो होगा अठारह में से दस को माइनस करेंगे आठ आ जाएगा। अगला तीस से अठारह माइनस करेंगे बारह आ जाएगा। अगला छियालीस से तीस माइनस करेंगे सोलह आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, क्लास मार्क लिख लेंगे एक्स आई। क्लास मार्क कैसे निकालने में पता है, ज़ीरो और दस के जो बीच वाला नंबर होगा वो हो जाएगा क्लास मार्क। ज़ीरो दस के बीच में पाँच होता है, दस और बीस के बीच में जो नंबर आएगा यानी पंद्रह, वो हो जाएगा इसका क्लास मार्क। बीस तीस के बीच में पच्चीस हो जाएगा, तीस चालीस के बीच में पैंतीस हो जाएगा, चालीस पचास के बीच में पैंतालीस हो जाएगा। ये हो गया क्लास मार्क। अब हम लोग क्या करते हैं, एफ आई एक्स आई करते हैं। एफ आई एक्स आई मतलब एफ आई के साथ एक्स आई को इंटू करेंगे, यानी ये एफ आई है सिक्स और यहाँ पे एक्स आई है पाँच, तो छः पच्चीस तीस हो जाएगा। अगला यहाँ पे चार है, यहाँ पे पंद्रह है, पंद्रह चौके साठ, आठ इंटू पच्चीस दो सौ, बारह इंटू पैंतीस चार सौ बीस और सोलह इंटू पैंतालीस सात सौ बीस। ये सभी एफ आई एक्स आई को सभी को ऐड कर देंगे जो कि समेशन हो जाएगा, ठीक है। Summation F I X I, ये सभी को ऐड करेंगे तो आएगा चौदह सौ तीस और ये सभी फ्रीक्वेंसी को ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा फोर्टी सिक्स, ठीक है। अब मीन ऑफ मार्क्स क्या होगा, यानी नंबरों का मीन या माध्य क्या होगा, फॉर्मूला क्या होता है मीन का, समेशन एफ आई एक्स आई बटा समेशन एफ आई होता है, जो कि हमें डायरेक्ट मेथड या प्रत्यक्ष पद्धति से पता चलता है, ठीक है। तो समेशन एफ आई एक्स आई कितना, चौदह सौ तीस ऊपर लिखेंगे और समेशन एफ आई नीचे में बटा में लिखेंगे कितना, यानी फोर्टी सिक्स। इसे इसको डिवाइड करेंगे तो ये दो से काटेंगे तो सात सौ पंद्रह, नीचे तेईस आ जाएगा, ठीक है। सात सौ पंद्रह को तेईस से डिवाइड करके देखेंगे इस तरह से, तो ये आ जाएगा thirty one point zero eight six, thirty one point zero eight six. तो हमें पता है thirty one point zero eight six होगा। तो लास्ट वाला जो ये नंबर, पॉइंट के बाद हम लोग कितना नंबर लेंगे, एक दो तीन नंबर लेते कम से कम। और ये तीसरा नंबर अगर पाँच या पाँच से ज़्यादा होता है तो क्या करते हैं, इसको हटा देते हैं और इसमें एक ऐड कर देते हैं, ये तरीका है। तो यहाँ पे पाँच से ज़्यादा है यानी छः है तो इसको हटा देंगे और नौ, ये आठ में एक ऐड कर देंगे, एक जोड़ देंगे तो नौ हो जाएगा, thirty one point zero nine approximately, ठीक है। नेक्स्ट है find the median of data from the following frequency distribution table. ये जो डिस्ट्रीब्यूशन टेबल दिया हुआ फ्रीक्वेंसी वाला, इसका मीडियन या माध्यक हमें पता करना है, ठीक है। तो ये तो सिंपल दिया हुआ है और आंसर इसका thirty five point six seven approximate. तो मीडियन हम कैसे निकालते हैं, हमें पता है क्लास इंटरवल दिया हुआ रहेगा, फ्रीक्वेंसी दिया रहेगा। सबसे पहले मीडियन निकालने के लिए हमें सी एफ निकालना पड़ता है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो कैसे निकालते हैं क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ये जो फ्रीक्वेंसी पहला चार, ये चार को उसी तरह लिखेंगे। अब अगला जो होगा फिर ये सी एफ वो क्या होगा, चार में सात को जोड़ देंगे, चार में सात को जोड़ेंगे तो ग्यारह हो जाएगा, ये हो जाएगा अगला सी एफ, ठीक है। अब ग्यारह में फिर दस को जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा इक्कीस, ये हो जाएगा अगला सी एफ। फिर इक्कीस में अगला यानी पंद्रह को जोड़ देंगे, जितना होगा वो यहाँ लिखेंगे थर्टी सिक्स, ठीक है। इसी तरह छत्तीस में दस जोड़ देंगे छियालीस, छियालीस में आठ जोड़ देंगे चौवन, चौवन में पाँच जोड़ देंगे फिफ्टी नाइन, ये लास्ट वाले क्लास का सी एफ हो जाएगा, ठीक है। ये टोटल जो जोड़ के आया एन, इसको एन बोलते हैं।
हम इसके बाद एन बटा दो लिखते हैं, एन बटा दो यानी फिफ्टी नाइन बटा दो, एन मतलब फिफ्टी नाइन हो गया, फिफ्टी नाइन बाई टू यानी twenty nine point five, twenty nine point five अब कहाँ पे आएगा हमें देखना पड़ेगा, ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव से ज़्यादा कौन सा हो रहा है, ठीक है। सी एफ में ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव से ज़्यादा कहाँ पे हो रहा है, तो देखिए यहाँ तक तो ट्वेंटी वन है, अब ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव से ज़्यादा यानी थर्टी सिक्स होगा, थर्टी सिक्स होगा मतलब जो है ये वाला, ये पंद्रह और इसके सामने जो क्लास है यानी तीस से चालीस, इस क्लास को हम लोग बोलेंगे मीडियन क्लास, ठीक है, माध्य वर्ग, ठीक है, माध्य का वर्ग। तो तीस से चालीस मीडियन क्लास होगा और ये उसका फ्रीक्वेंसी होगा। अगला हम फॉर्मूला लिखेंगे तो मीडियन क्लास क्या हो जाएगा, तीस से चालीस हो जाएगा। और मीडियन क्लास का जो ये छोटा वाला नंबर होता है जिसको हम लोग लोअर लिमिट बोलते हैं, यानी लोअर लिमिट को शॉर्ट में एल लिखते हैं, एल थर्टी हो जाएगा। सी एफ जो है, सी एफ का मतलब हो रहा है कि जो मीडियन क्लास है उसे ठीक ऊपर वाले क्लास का जो सी एफ होगा उसको लिखा जाता है सी एफ। यानी यहाँ पे देखिए मीडियन क्लास है तीस से चालीस, ठीक है, इससे ऊपर वाला क्लास बीस से तीस है, इसका जो सी एफ है तो इसका सी एफ क्या है ट्वेंटी वन, इसको सी एफ के जगह में लिखा जाता है, ठीक है। और एफ फिर लिखेंगे, एफ मतलब हो रहा मीडियन क्लास का फ्रीक्वेंसी, तो मीडियन क्लास तीस से चालीस है, इसका फ्रीक्वेंसी कितना है पंद्रह है, तो ये हो जाएगा एफ के जगह में, ओके, तो ये हो जाएगा एफ, एफ के जगह में पंद्रह हो जाएगा। और एच मतलब हो रहा हर एक क्लास का जो साइज है वो कितना है, तो एक्चुअली ये मीडियन क्लास का साइज है, मीडियन क्लास का साइज कितना है, तो चालीस से तीस को माइनस करेंगे तो दस होगा, ये हो गया इसका साइज, ठीक है। अब मीडियन का फॉर्मूला क्या होता है, L plus N by two minus C F बटा एफ इंटू एच, एल के जगह में थर्टी लिखेंगे, एन बाई टू यानी ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव आया था हमारा, माइनस सी एफ कितना होगा ट्वेंटी वन होगा, बटा एफ हो जाएगा पंद्रह और एच हो जाएगा दस। फिर यहाँ से thirty plus twenty nine point five से इक्कीस माइनस करेंगे तो एट पॉइंट फाइव आएगा, बटा नीचे पंद्रह इंटू दस, ये आप काट लें तो ये कितना हो जाएगा, पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पे बटा दस हो जाएगा, दस दस कट जाएगा। और इसको अगर हम काटेंगे तो ये पाँच से काटेंगे तो पंद्रह, पाँच से काटेंगे तो सत्रह पच्चीस पचासी, और पाँच से काटेंगे तो पाँच तिया पंद्रह, यानी सत्रह बटा तीन आया। इसको डिवाइड कर लेंगे तो five point six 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 आएगा, ठीक है। और भी आएगा तो हम पॉइंट के बाद तीन नंबर तक ही लेंगे, ठीक है, तीन डिजिट तक। और इसमें इसको जोड़ेंगे तो thirty five point six six six. अब ये तीसरा नंबर चूँकि पाँच से बड़ा है तो इसको हटा देंगे और उससे पहले एक जोड़ देंगे, यानी सिक्स में एक जोड़ देंगे सेवन, तो thirty five point six seven approx इसका आंसर होगा। एंड लास्ट जो क्वेश्चन है, find the mode of data from the following frequency distribution table. इस टेबल से हमें क्या निकालना है, इसका मोड निकालना है, ठीक है, बहुलक। तो आंसर है फोर्टीन पॉइंट फोर, ये लास्ट क्वेश्चन है।
तो स्टूडेंट मोड निकालना सबसे आसान होता है, हमें पता है। क्लास और फ्रीक्वेंसी के अलावा हमें कुछ बनाने का ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ता है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं जो क्लास है तीन से छः, छः से नौ है, तो हमें क्लास बाउंड्री भी बनाना नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये जहाँ पे ख़त्म हो रहा है छः पे, ये वहीं छः से शुरू हो रहा है। ये छः से शुरू होकर नौ पे ख़त्म हो रहा है तो ये नौ से ही शुरू हो रहा है, ठीक है। ऐसा जब रहता है तो हमारे लिए बहुत ईजी होता है। तो यहाँ पे हमें देखना पड़ता है जो फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा कौन सा है। तो सबसे ज़्यादा अगर आप देखेंगे तो ट्वेंटी फोर है। जो सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होता है उसको हम लोग एफ वन बोलते हैं। उससे पहले जो फ्रीक्वेंसी होता है उसको एफ ज़ीरो बोलते हैं। उसके बाद जो फ्रीक्वेंसी होता है यानी एफ वन के बाद वाला उसको एफ टू बोलते हैं। तो हेयर मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी जो सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वो कितना ट्वेंटी फोर है। तो ट्वेंटी फोर जो सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी, इसका जो क्लास होगा इसी को बोलते हैं मॉडल क्लास। इसको क्या बोलेंगे, मॉडल क्लास। तो मॉडल क्लास क्या होगा, बारह से पंद्रह, ठीक है। बहुलक वर्ग क्या होगा, बारह से पंद्रह। और एफ ज़ीरो बारह हो जाएगा, एफ वन चौबीस हो जाएगा, एफ टू ट्वेंटी वन होगा। और एल मतलब हो रहा है जो ये मॉडल क्लास है उसका जो छोटा नंबर है यानी लोअर लिमिट, ये हो जाएगा एल, ठीक है। और एच मतलब हो रहा है जो ये जो मॉडल क्लास है इसका साइज कितना है, तो पंद्रह से बारह माइनस करेंगे तीन होगा, ये हो गया इसका साइज। अब मोड का फॉर्मूला पुट करेंगे। मोड का फॉर्मूला क्या होता है हमें पता है, L plus F one minus F zero by two into F one minus F zero minus F two into H होता है। एल के जगह में बारह हो जाएगा, प्लस एफ वन के जगह चौबीस, एफ ज़ीरो के जगह बारह और टू इंटू एफ वन के जगह चौबीस माइनस एफ ज़ीरो के जगह बारह माइनस एफ टू के जगह में इक्कीस, है ना, इंटू थ्री, जो सब वैल्यू यहाँ लिखा हुआ है। अब ये बस हम कैलकुलेशन करेंगे, चौबीस में से बारह माइनस करेंगे बारह होगा, नीचे चौबीस दूना अड़तालीस हो जाएगा, माइनस बारह माइनस इक्कीस, आप चाहे तो अड़तालीस में से बारह माइनस कर ले, उसके बाद फिर माइनस इक्कीस करेंगे, ऐसे भी कर सकते हैं। और चाहे तो ये दोनों माइनस में है तो मैंने इन दोनों को ऐड कर लिया, क्योंकि दोनों माइनस होने से ऐड हो जाता है और माइनस ही लिखा था, तो ये दोनों अगर हम ऐड करेंगे माइनस ही होगा, लेकिन थर्टी थ्री हो जाएगा दोनों ऐड करके, बारह और इक्कीस थर्टी थ्री, ऐसे भी कर सकते हैं, ये भी ईजी तरीका है। तो अड़तालीस में से थर्टी थ्री माइनस करेंगे पंद्रह आएगा, ठीक है। आप चाहे तो अड़तालीस कर लें, यहाँ पे अड़तालीस माइनस बारह करें, उसके बाद फिर माइनस इक्कीस करें तो भी पंद्रह ही आएगा, ठीक है। इंटू थ्री, थ्री से पंद्रह को काटेंगे, तीन पच्चीस पंद्रह, बारह बटे पाँच हो गया, पाँच से इसको डिवाइड करेंगे तो टू पॉइंट फोर आएगा, प्लस बारह, बारह प्लस टू पॉइंट फोर कितना होगा, बारह दो चौदह, चौदह पॉइंट चार, तो ये हो गया हमारा मोड का वैल्यू, ठीक है, बहुलक। तो ये हो गया हमारा दो हज़ार बीस का पूरा कंप्लीट हो गया Solution. और जो मैंने ये सॉल्व किया है इसका मैं pdf file बना के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको डाउनलोड करके भी रख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर मैं आगे नेक्स्ट ईयर का क्वेश्चन फिर सॉल्व करूँगा। Okay, thank you very much for watching.